ये बच्चा बड़ा शैतान है ये बच्चा बड़ा उधमी है ये बड़ा दंगलबाज है ये बच्चा बड़ा प्रमादी है ये सब्द आपने सुने होंगे अक्सर हम छोड़े बच्चों के लिए या जो बच्चे बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं उनके लिए हम इस जरू से ज़्यादा करे या डिश्टब करे इसमें जो सब्द है प्रमाद होना या प्रमादी होना ये आज की भासा जो बाद में हिंदी बनगी पाली से उस भासा के अंदर इसको प्रमाद बोला जाता है modified भासा में पुरानी भासा में प्रेवर्ड नहीं है यानि पै और आधा रह नहीं है ये है पमाद और जो पमाद करते हैं यानि कि जो आलस करते हैं इसका मतलब वहां से आता है यानि कि जिन में बहुत ज़्यादा काम ना करने की शक्ति हो या जो आलस हो जिनके अंदर जील ना हो जो थके थके से रहते हैं उनको कहते हैं कि ये पमादी है और जो लोग बहुत ज़्यादा महनत करते हैं और बहुत ज़्यादा काम करते हैं और कभी आलस नहीं करते हैं जिनके अंदर बहुत जील होता है बड़ी पॉजिटिव एनरजी होती ह उनको बोलते है अप्रमादी और अप्रमादी को पाली में अप्माद बोलते है अप्माद यानि कि ए के साथ पै लगता है तो बीच में आधा पै भी आता है दो वार पै करके बोला जाता है अप्माद या अप्मादी अपमाद दूसरा वग है यानि दूसरा वरग है धमपद का यमकवग 20 अपनी गाताओं और कथाओं के साथ पूरा हो चुका है आपने देखार सुना और आपने बहुत अच्छे एक ऊच्छे उसके मेंट किये अब उसका बारे गाथाओं का बारे कथाओं का एक सेट है जिसको अपमाद वग बोलते हैं अपमाद का मतलब साधान रूप से मैंने जो आजकल होता है वो आपको बता है मगर उस समय या भगनवान बुद्ने या भंगी बुद्ने या भागवान बुद्ने या भववान बुद्ने या भववतवान या भववन्तु बुद्ने जो अपमाद का अर्थ बताया है खास तोर से खुद के ग्यान के लिए यानि अपने उत्थान के लिए वो बहुत सिं माद जो सब्द इस्तमाल हुए है उसका मतलब यह है कि आप जब अपने साध्रा में बैठेंगे अपने सरीर को देखेंगे तो आप यह देखेंगे कि बुराईयां जो हैं जो बुरी चीज़ें हैं वो आपको घिर रही है वो आपसे लिप्टी हुई है आलस है, क्रोध है, लालच है, वासना है, हर तरह की वासना है या बहुत ज़्यादा कोई चीसल राग है या दुएस है या मो मूडता है वो आपको पकड रही है और घेर रही है आपको बिलकुल भी परमाद में नहीं पड़ना यानि कि जब वो घेरती है तो इसको उन्होंने परमाद बताया है कि ये परमाद में पड़ गया, राग देसमों में पड़ गया और अगर आप इनसे दूर रह देते हैं, इनको पास नहीं आने देते हैं तो उसको उन्होंने अपरमाद बताया है अपरमाद यानि कि अब ये परमाद में नहीं है, इनसे दूर है तो यहां जो लड़ाई है प्रमाद की और एप्रमाद की यानि कि अप्रमाद की और पमाद की वो इतनी है कि आपको निगेटिव फोर्सिस ये सारी गंदी चीज़ जो जीवन को खराब करती है, सरी को खराब करती है, परिवार को खराब करती है, महले को खराब करती है, देश गठा और काठाएं इसी वारे में हैं ये उसका एक मैंने आपको छोड़ा सप्वेचे दिया है पहली कठा में आप बहुत ही सिंपल है धन्यवाज पूलिए पर पास्वेची वारे में आपको छोड़ास्पीन झाल गओ़ा इसाया ही वारे में है झाल